नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएँगे zeera biscuit, जो कि गेहूँ के आटे से बनेगा और बिना ओवन का, माइक्रोवेव का बनेगा। घर में सिर्फ सिंपल कढ़ाई में आप बहुत ही अच्छी तरह से बेक कर सकते हैं ये बिस्किट को। ये क्या किसी प्रकार का ये बिस्किट को आप घर में कढ़ाई में आराम से बना सकते हैं। तो सबसे पहले उसकी तैयारी कर लें। दो बड़ा चम्मच खड़ा जीरा है, उसे हमें रोस्ट कर लेना है। बिल्कुल इसका कलर नहीं चेंज होना चाहिए, ब्लैक नहीं होना चाहिए, बस सिर्फ इसमें थोड़ा सा खुशबू आने लगे, इतना रोस्ट हो जाए ताकि हमारा जो बिस्किट में ये जाएगा तो कच्चापन नहीं होना चाहिए। तो ये ठंडा होने के बाद इसे हम थोड़ा सा क्रश कर लेंगे, जिससे एक जीरा में दो या तीन टुकड़ा हो जाए और हमारे बिस्किट में बहुत ही अच्छा टेस्ट और फ्लेवर आए जीरा का। अब मिक्सिंग बोल में हम लेंगे आधी कटोरी घी लेंगे हम, वो भी रूम टेम्परेचर का होना चाहिए, ना ही सख्त और ना ही बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा मीठा बनाने के लिए अपने बिस्किट को, तो ये पिसा हुआ चीनी है, तो इसे सिर्फ मिक्सी में चला लेना है, बारीक हो जाएगा पाउडर फॉर्म में। और ये हम चार बड़ा चम्मच इसमें डाल देंगे। जो बिस्किट होगा ना, मीठा और नमकीन दोनों होगा मिक्स, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसे हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे। एक से डेढ़ मिनट में ही बहुत ही अच्छी तरह से ये फिट जाएगा। इसका कलर भी चेंज हो जा रहा है, देखिए। चीनी और घी जो है ना अच्छी तरह से एक मक्खन के टेक्सचर का हो जाना चाहिए, तो ये हो गया है। अब इसमें डालेंगे एक कटोरी गेहूं का आटा और थोड़ा बाजार जैसा लगने के लिए हम इसमें आधी कटोरी हम मैदा डालेंगे। आप चाहे तो सिर्फ मैदा का भी बना सकते हैं, पर गेहूं के आटे से अच्छा होता है। और इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। ये बेकिंग पाउडर है, तो ये बेकिंग पाउडर को हम डालेंगे छोटा चम्मच से आधा से थोड़ा ज़्यादा। इससे हमारा बिस्किट जो है ना बहुत ज़्यादा खस्ता बनेगा। और सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से स्ट्रेनर से छान लेंगे। तो इस तरह से ये छान लिया गया है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा, रोस्टेड जीरा है, तो इसे डाल देंगे और डालने के बाद उससे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे।
इस आटे को बनाने के लिए अब सिर्फ जैसे रोटी बनता है वैसे हमें प्रेस करके नहीं इसे बनाना है, बिल्कुल हल्के हाथों से इसे एक जगह इकट्ठा करना है। इसे दबा के हमें नहीं गूंथना है। तो हल्के हाथों से इसे हम मिला लेंगे और आप चाहे तो इसमें कुछ फ्लेवर ले दे सकते हैं। तो ये है वनीला एसेंस, तो आप चाहे तो ये एक चम्मच डाल सकते हैं, पर मैं तो इसमें डालूँगी कस्टर्ड पाउडर है ये भी, ये भी वनीला ही फ्लेवर का है। तो ये दो बड़ा चम्मच डाल देंगे इसमें, तो एक हल्का सा कलर भी आ जाएगा और टेस्ट भी आएगा। तो दोनों में से कोई एक चीज़ आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। तो देखिए अब बंधने लगा है। तो अब इसे हमें एक डो के तरह इसे हमें बना लेना है। तो ये देखिए डो बन चुका है, पर ये अभी हमारे हाथों के गर्मी से हमारा जो घी है ना वो थोड़ा सा मेल्ट हो गया है। तो अब इसे हमें रखना है फ्रिज में, 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे तो ये थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा। तो ये 10 मिनट हो चुका है। तो अब इसे हमें क्या करना है, बेलना है। तो ये बटर पेपर है, इसके ऊपर हम रखेंगे और हाथों से हल्का हल्का दबाते हुए प्रेस करते हुए इसे फैला लेंगे, क्योंकि ये बहुत ही खस्ता है तो ये हमारे बेलने से अच्छी तरह से नहीं हो पाएगा। तो हाथ से ही हमें इसे थोड़ा सा बड़ा कर लेना है और साइड में जो थोड़ा क्रैक है तो उससे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि वो कट ही जाएगा। तो अब इसे हल्के हाथों से हमें बेल लेना है। इसकी जो भी मोटाई है तो देखिए इतना होगा, इसका डबल हमारा बिस्किट तैयार होगा। तो इस तरह से ये हमारा तैयार हो गया है। तो अब क्या करना है, चाकू के हेल्प से चारों तरफ बराबर हम कट करके निकाल लेंगे। जो थोड़ा साइड में जो कटा कटा सा है ना, उस चीज़ को हमें कट करके निकाल लेना है। इससे बाद में हम बिस्किट बना लेंगे।
तो अब क्या करना है, इसके ऊपर हल्का सा हम जीरा और डाल देंगे, स्प्रिंकल कर देंगे। इससे थोड़ा ऊपर से लुक वाइज अच्छा लगेगा। और बेलन से इसे हमें थोड़ा सा दबा लेना है, जिससे इसमें आसानी से प्रेस हो जाए और ये निकले नहीं। अब या तो आप कटर के हिसाब से आप गोल लंबा जैसा भी शेप कट करना चाहते हैं बिस्किट का बना सकते हैं। तो इस तरह से बिस्किट को अब कट कर लेना है हमें। अब ये केक टिन है तो इसमें बटर पेपर लगा लेंगे और इसी में हम बेक करेंगे। आप अगर ये ना हो तो आप किसी स्टील के प्लेट में भी आप बेक कर सकते हैं, एल्युमिनियम फाइल से थोड़ा सा रैप करके। अब इसे थोड़े थोड़े दूरी पे हम इसे बिस्किट को सजा देना है और एक साथ इसमें आ जाएगा ये। और हमने 10 मिनट पहले ही प्री हीट कर लिया था कढ़ाई में, कढ़ाई को, और इस पर एक नेट लगा करके इसके ऊपर हम केक टिन को रख लेंगे और इसे ढक देंगे। अब बिल्कुल लो फ्लेम में 20 से 22 मिनट तक इसे हम रखना है हमें। तो ये 20 मिनट के बाद का ये लुक है, देखिए देखने में तो लग रहा है जैसे कि ये पका ही नहीं है, लेकिन देखिए पीछे साइड से कितना अच्छा कलर आया है। इससे ज़्यादा आप नहीं इसे बेक करें, नहीं तो ये बहुत हार्ड हो जाएगा। तो अब इसे हमें निकाल लेना है और निकाल के किसी भी नेट के ऊपर अपने बिस्किट को ठंडा करने के लिए रख देना है, नहीं तो सौगी हो सकता है। और अभी गर्म है तो ये बहुत नाजुक है, तो बहुत हिसाब से ही इसे उठाएं। और ठंडा होने के बाद ये बहुत ही बढ़िया बन गया है। ठंडा होने के बाद देखिए ये कितना अच्छा बना है, कितना अच्छा कलर है इसका। और पीछे से भी बिल्कुल हल, हल्का सा ब्राउन है ये। और ये कितना खस्ता है इसे भी मैं दिखाती हूँ आपको। तो ये देखिए कितना खस्ता है ये। और इससे ज़्यादा नहीं, 20 मिनट से ज़्यादा इसे नहीं हमें ओवन में लगाना है। तो ये कितना अच्छा सा हमारा zeera biscuit बन के रेडी हो गया है। तो इसकी रेसिपी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ। और अगर मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। तो ये zeera biscuit आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट करें।